क्वेशन क्वेशन क्या कहता है Out of 4 numbers, the average of first 3 is 15 and that of last 3 is 16 the last number is 19 the first is क्या कह रहा है कि 4 number है first 3 का जो average है वो कितना है? 15 है और last 3 numbers का जो average है वो कितना है? 16 है तो हमें कहता है question में further कि जो अगर last number 19 है तो first number क्या होगा? हम माल लेते हैं 4 numbers A, B, C और D जिसमें D क्या है? 19 है, यह हमें question में दे रखा है साथ में हमें क्या दे रखा है? कि in first 3 का जो average है वो कितना है? 15 है इसका मतलब first 3 का जो sum आएगा first 3 का जो sum आएगा वो कितना हैगा? 15 into 3 that is equal to कितना? 45 और यह कितने के बराrokर हो जाएगा? A plus B plus C के बराखर हो जाएगा उसी तरीके से last 3 का दे रखा है कितना है? 16 है sum of last 3 वो कितना है? 16 है 16 into 3 that is equal to 48 और यह कितने के बराबर हो जाएगा B प्लस C प्लस D के बराबर हो जाएगा जैसा कि हमें question में पता है कि D की value कितनी है 19 है तो यहां से B प्लस C की अगर value find out करें तो 48 minus 19 that is equal to 29 आ जाएगा ठीक है और B और C की value find out हो गई हमें तो हम इस equation में अगर put कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा A की value मिल जाएगी हम क्या करेंगे इसमें A प्लस B प्लस C equal to 45 है ठीक है इस B और C की जगए हम क्या रख देंगे हमने अभी निकाला है B और C की value कितनी है 29 या 29 रख देंगे तो A की value कितनी आ जाएगी 45 माइनस 29 that is equal to 16 16 आ जाएगा तो A की value जो आएगी वो कितनी आ जाएगी 16 option 3 इस question का सही answer है